मैं आपकी शिक्षी का एक बार फिर एक नई वीडियो लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुई हूँ बचो हमने पिछली वीडियो में कत्वा प्रत्य के बारे में पढ़ा था और आज हम अपनी इस वीडियो में तुमून प्रत्य के बारे में पढ़ने जा रहे हैं तुमुन प्रत्य हसंस्वित में के लिए प्रयोग किया जाता है तो चलिए देखते हैं क्या इसके परिभाशा है और क्या इसके नियम है तो सबसे पहले आ जाता है इसकी परिभाशा जो कि सबसे लास्ट में दी गई है तो इसकी परिभाशा है जब दो क्रिया पदों का करता एक होता है तथा एक क्रिया दूसरी क्रिया का प्रियोजन या निमित होती है तो निमितार्थक क्रिया पद में तुमन प्रत्य होता है ये बचुस की परिभाशा है ठीक है जब दो क्रियापद का करता एक ही होगा तो था एक क्रिया दूसरी क्रिया का प्रियोजन बनेगी किसी कारे को करने का निमित बनेगी तो उस निमित आर्था क्रियापद में हम तुमुन प्रत्य का प्रयोग करेंगे आपको ये जानना ज़रूरी है कि इस प्रत्य से बने जो शब्द होते हैं वे अव्वे होते हैं और तुमुन प्रत्य कापरियोग को या के लिए अर्थ में किया जाता है और अब हम पढ़ने जा रहे हैं इसके नियम के बारे में तो चलो बचो हम पढ़ लेते हैं कि इसके कौन-कौन से नियम है सबसे पहला है तुमुन प्रत्य का तुम शेश बचता है ठीक है? ये सबसे पहला नियम है कि तुमुन प्रत्य जो होगा उसका लास्ट में कोई भी धातू के साथ आप जोड़ोगे तो तुम 6 बचेगा ठीक है तूसरा नियम है इसका दो वर्णों की धातू रहने पर बीच में E जुड़ जाता है हस्व E जैसे मैंने दो वर्णों की धातू ली पठ पठ में मैंने तुमन प्रत्य जोड़ा पठ जमा-तुमन तो क्या बना पठी तूम ठेक है पठी तूम क्योंकि दो वर्णों की धातू है उसमें चोटी की मात्रा का आगम हुआ दूसरा तीसरा नियम है इसका बचेव धातू के आंथ में म रहे तो वह बदल कर न हो जाता है कि अन्त है बचो अब हममेंने धातू लिः जैसे गं मेंम मेंने तुमुन प्रत्य जोडा तो गं में तुम उन्त decent May जो म inhalant है जब उसमें तुमुन प्रत्य जोड़ेंगे तो क्या बनेगा म का न में तो आधान तो क्या बना ग आधान और तुमुन का तुम शेश बचा तो गन तुम ठीक है आप नेक्स्ट निया में इसका धातु में हस्व ई या दिर्ग ई रहे तो वह बदल कर ए हो जाती है तो तो इसमें हमने चोटी की मात्रा है तो किसमें बदलेगी ये ए की मात्रा में तो क्या हुआ है चोटी का जे जे तुम और तुम का तुमुन का तुम शेश बचा ठीक है तो जी जमा तुमुन जे तुम अब अगला नियम है धातु में उ या हस्व उ या दिर्ग उ रहे तो बदल कर O हो जाता है ठीक है धातु में यदि O हो तो इसका है जैसे कि शुरू मैंने छोटा उलिया शुरू जमा तुमन तो इसमें क्या बना? O में बदला तो शुरू तुम तुमन का तुम शेश बचा अब अगला है धातु में दिर्ग ए रहे तो वह बदल कर आ हो जाता है दिर्ग ए जैसे मैंने धातु ली गे, गे मतलग गाना गे जमा तुमन तो क्या बना? गातुम ठीक है? गाने के लिए तो गे आ में बदल किया ए धावो आ में अब अगला नियम है धातु के आंत में आ हो तो कोई परिवर्तन नहीं होता धातु के अंत में आ हो बचे जैसे कि इसके धातु है ग्या ग्या जमा तुमन तो अगर इसमें क्या है? आ है तो उसका जब तुमन प्रत्य जोड़कर आप नया शब्द बनाओगे तो उसमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा उसमें ग्या तुम ही बनेगा अगला नियम है धातु के आंत में चवर्ग होतो कुछ अपवादों को छोड़कर चवर्ग का कहलंत हो जाता है कहलंत रथा आधा का जैसे कि मैं आपको ले रही हूँ त्यज ठीक है त्यज जमा तुमन तो त्यज में ज जो है वो किस वर्ग का है चवर्ग का चवर्ग वर्ग का तीसरा वर्ण है तो ज आया है तो ज किस में बतल जाएगा आधे क में तो क्या बना त य आधा कर और तुम त्यक तुम छोड़ने के लिए ठीक है बच्चो ये कुछ नियम थे तो चलो अब हम आगे पढ़ते हैं देखते हैं कौन-कौन से अलग-अलग धातु रूप है जैसे कि यहाँ पे लिया गया है धाव जमा तुमन धावी तुम चल जमा तुमन चली तुम हस जमा तुमन हसी तुम कृजमा तुमन कर तुम अब बच्चो यहाँ पे री है री जो होता है वो र में बदल जाता है तो यहाँ पे जो भी अगला वर्न होगा तो वो उसके सिर पर चड़कर बैठ जाता है कर तुम ठीक है र का प्रयोग हम यहाँ बीच में नहीं करेंगे त के उपर करेंगे अगर छोटा र आधा है तो अब यहाँ पर म आया है बच्चोओ तो म किसमे बदल गया न में बदल गया है यह उपर न में अनुस्वार का प्रयूकिया नमस्ते के लिए अब नेक्स्ट आता है जैसे गन्तुम तो म है, जैसे इसमें नियम लगा था, म किसमें बतल जाएगा न में, तो गम जमा तुमन गन तुम, चीक है, समझाए आपको, अब भ्रम जमा तुमन भ्रमी तुम घूमने के लिए, पा, पा में आ गया है, तो इसमें कोई धातु का चेंज नहीं होगा, तो इसमें पा तुम, अब ये दृश है, दृश में री आ गया है, तो एक इसमें बतल गया, उपर दृस्टुम, क्रिश, क्रिश भी कैसे री है, तो इसमें र में बतलेगा, क्रिश जमा तुमन ग्रस्टुम, ठीक है, जोतने के लिए, तो अब हम इसका बचो वाक्य में प्रयोग करना सीख लेत जल पीता हूं अब तुमन प्रत्य जोड़कर हम इसका वाक्या कैसे बनाएंगे यहां पे दो क्रियाएं हैं खादामी और पीबामी अब इन दोनों में क्या लगएगा पहली जो क्रिया है जो प्रियोजन है उसमें हम तुमन प्रत्य जोड़ेंगे जैसे अहां खा दी तुम खाद जमतुम खादी तुम जलम पिबामी मैं खाने के लिए क्या करता हूं जल पीता हूं उसके बाद जैसे है बालह क्रिडती बालह ग्रिहात गच्छती बालक खेलता है और बालक घर से जाता है तो यहां क्या आया तुमन का प्रियोग हम करते हैं के लिए तो यहां पे ज और जो पहली क्रिजा है उसमें हम तूमन का प्रयोग करेंगे जैसे कि बालः क्रिडितुम, क्रिड़ जमा तूमन, ग्रिहात गच्चती, बालः खेलने के लिए घर से बाहर जाता है, ठीक है? अब अगली उधारन से समझते हैं, माता भोजनम पच्चती, सा पाक्षाला गच्चती, मतलब माता भोजन पकाती है, वह पाक्षाला जाती है, तो इसका एक संयुक्त बाक्या में हम निर्मान करेंगे, तूमन प्रत्य लगा के तो क्या बनेगा? माता भोजनम पक्तुम पच्च जमा तुमन पक्तुम, अब ये चवर्ग आ गया है, च आया है, तो च की जगा आधा क का परियोक्या है, तो माता भोजन बनाने के लिए पाक्षाला जाती है, माता भोजनम पक्तुम पाक्षाला गच्चती, तो बच्चो ये कुछ नियम बताए थे और मैंने आपको धारनों के साथ उसका वाक्यों में प्रयोक करना सिखाया था ये जो आपको दिया गया है ये अभ्यासकारे दिया गया है ये आपने अपनी उत्तर पुस्तिका में अपने अनुसार करना है ये आपका अभ्यासकारे है और सभी के लिए अनिवारे हैं जिसमें सबसे पहला मैं बता देती हूं बच्चो आशा करती हूं कि आपको ये वीडियो समझाई होगी तो आपने अभ्यास करे करना है तब तक के लिए धन्यवाद